हाय गाइस, अगर आप भी Xiaomi की ए सीरीज टीवी यूज़ करें एंड उसमें सेटअप बॉक्स सेटिंग्स करना चाहते हो, सो इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि आप उसमें सेटअप बॉक्स सेटिंग्स कैसे कर सकते हो। सो जनरली लोगों को यही प्रॉब्लम आता है कि सेटअप बॉक्स के चैनल यहाँ पे प्ले नहीं होता, डायरेक्टली टीवी को हम जब भी स्टार्ट करते हैं तो इस तरीके से इंटरफेस आ जाता है एंड आपको बार बार यहाँ पे टीवी को मैं सेक्शन में यहाँ पे जो इनपुट सेक्शन है यहाँ पे बार बार सेलेक्ट करना पड़ता होगा। सो इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है फिक्स हो जाएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने वाला हूँ। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने सेटअप बॉक्स को कनेक्ट करके अपने टीवी के साथ ऑन कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपकी टीवी में सेटिंग का, सेटिंग को यहाँ पे ओपन कर लेना है एंड यहाँ पे ऑल सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, जैसे कि देख सकते हो ऑल सेटिंग को ओपन करना है। तो पहले नंबर पे ऑप्शन मिल जाएगा चैनल एंड इनपुट करके, इसको ओपन कर लेना है। यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है एक्सटर्नल का, दो ऑप्शन रहेगा चैनल एंड एक्सटर्नल इनपुट का, तो आपको एक्सटर्नल इनपुट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो भी आपने कनेक्ट कर रखा होगा इनपुट से, एवी से, एचडीएमआई से, वो यहाँ पे दिख जाएगा। जैसे कि देख सकते हो मेरे पास एवी से मेरे सेटअप बॉक्स के साथ कनेक्टेड है मेरी टीवी, तो यहाँ पे शो कर रहा है। सो, आपको यहाँ पे सबसे पहला जो ऑप्शन इनेबल करना है वो है ए एल एल एम मोड को। तो अगर आप एच डी एम आई से यूज कर रहे हैं, अपने सेटअप बॉक्स को कनेक्ट करके यूज़ कर रहे हैं, तो इन, इनको आपको इनेबल कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक लास्ट में ऑप्शन मिलेगा stay to play when source is connected, तो इसको भी आपको इनेबल कर लेना है। तो आपको दो ऑप्शन यहाँ पे इनेबल करना है, एल एल एम और यहाँ पे stay to play when source is connected. And इसके बाद यहाँ पे बैक आ जाना है एंड नीचे आना है एंड आपको इसमें एक ऑप्शन मिलेगा सेट सिस्टम का, तो सिस्टम को भी आपको ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे नीचे आना है एंड एक ऑप्शन मिलता है पावर एंड एनर्जी करके, इसको आपको ओपन करना है। इसके बाद आप देख सकते हो इसमें पावर ऑन बिहेवियर का एक ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, Google TV home screen last used input, तो आपको लास्ट यूज इनपुट पे क्लिक कर देना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये गूगल टीवी होम स्क्रीन पे रहता है। अभी आपको यहाँ पे बैक आ जाना है एंड आपको यहाँ पे सेटिंग में ही क्लिक करना है। एक इनपुट का एक ऑप्शन मिल रहा होगा, इनपुट पे क्लिक करना है। इनपुट पे आप जैसे कर, क्लिक करोगे आपको यहाँ पे जो भी जिस भी वायर से आपने कनेक्ट कर रखा होगा H D M I one two, तो यहाँ पे कनेक्टेड दिखाएगा। आप जैसे कि देख सकते हो, तो पहले भी दिखाएगा, लेकिन आप देख सकते हो इस तरीके से इंटरफेस आ रहा है। मेरा ए वी कनेक्टेड है तो ए वी कनेक्टेड दिखा रहा है, तो आपको सिंपली ए वी कनेक्टेड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हो नो सिग्नल दिखा रहा है, अभी सिग्नल नहीं आ रहा है कुछ प्रॉब्लम की वजह से। तो अभी मैं आपको बूट करके दिखाने वाला हूँ कि ये किस तरीके से सेटअप बॉक्स के साथ ही प्ले होता है मेरा चैनल या नहीं। तो यहाँ पे आपको पावर बटन में प्रेस करने वाला हूँ एंड मैं बूट करके दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पे जैसे देख सकते हो मैंने रिस्टार्ट कर चुका हूँ टीवी को और यहाँ पे रिस्टार्ट हो रही है। सो अगर आप अभी तक यहाँ पे वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपके टीवी में ये वर्क कर जाता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपकी टीवी में वर्क कर रहा है या नहीं। तो ये दो ही तीन चीज़ें आपको इनेबल करना होता है, इसके बाद आपके सेट टॉप बॉक्स के जो प्रॉब्लम आते हैं वो फिक्स हो जाएगा। सो अभी वेट कर देते हैं, टीवी बूट हो जाते हैं, उसके बाद मैं आपको मिलता हूँ। सो गाइस जैसे कि देख सकते हो डायरेक्टली टीवी यहाँ पे बूट हो गई है और मेरे सेटअप बॉक्स के साथ ही बूट हुई है, जैसे कि देख सकते हो। सो आप इस तरीके से सेटअप बॉक्स सेटिंग्स कर, कर सकते हो अपनी Xiaomi की ए सीरीज 32 या 43 इंच वाले वेरिएंट में। सो, बाकी अगर आपको कोई भी इशू आता है इससे रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी यही छोटा सा सिंपल सा सेटिंग्स था जिससे करके आप अपने इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करिए। Thanks for watching.